कि नमस्ते कि नमस्ते मेरे प्यारे देश्वासियों कि कोरोना वैश्विक महामारी के खिलाफ भारत की लड़ाई कि बहुत मजबूति के साथ हर किसी का यही सुजावाता है नागरीकों की तरफ से भी यही सुजावाता है कि लॉकडाउन को बढ़ाया जाए कई राज्यतों पहले से ही लॉकडाउन को बढ़ाने का फैसला कर चुके हैं साथियों सारे सुजावों को ध्यान में रखते हुए यह तै किया गया है कि भारत में लॉकडाउन को अब तीन मैं तक और बढ़ाना पड़ेगा याने तीन मैं तक हम सभी को हर देश्वासी को लॉकडाउन में ही रहना हुगा इस दोरान हमें अनुशाशन का उसी तरह पालन करना है जैसे हम करते आ रहे हैं मेरी सभी देश्वासियों से यह प्रार्थना है कि अब कोरोना को हमें किसी भी किमत पर नएक शेत्रों में फैलने नहीं देना है स्थानिय स्तर पर अब एक भी मरीज बढ़ता है तो यह हमारे लिए चिंता का विशे होना चाहिए कहीं पर भी कोरोना से एक भी मरीज की दुखत मृत्य होती है तो हमारी चिंता और बढ़नी चाहिए और इसलिए हमें होर्ट स्पोर्ट को इंगित करके पहले से भी जादा बहुत जादा सतकता बरतनी ही होगी जिन स्थानों के होर्ट स्पोर्ट में बदलने की आशंका है उस पर भी हमें कड़ी नजर रखनी होगी कठोर कदम उठाने होंगे नए होट स्पोर्ट का बनना हमारे परिश्रम और हमारी तपस्या को और चुनोती देगा नए संकट पैदा करेगा इसलिए अगले एक सप्ता में कोरोना के खिलाप लड़ाई में कठोरता और ज्यादा बढ़ाई जाएगी 20 एप्रिल तक हर कस्बे हर थाने हर जिले हर राज को बड़ी बारी किसे परखा जाएगा वहां लॉकडाउन का कितना पालन हो रहा है उस खेत्र ने करोना से खुद को कितना बचाया है इसका मुल्यांकर लगातार किया जाएगा जो खेत्र इस अगनी परिक्षा में सफल होंगे जो अपने अहां होट स्पॉर्ट नहीं बढ़ने देंगे और जिनके होट स्पॉर्ट में बदलने की आशंका भी कम होगी वहां पर बीस अप्रिल से कुछ जरूरी गतिविद्यों की अनुमती छुट्छाट दी जा सकती है लेकिन याद रखिए यह अनुमती संशर्ट होगी बहार निकलने के नियम बहुत सक्त होंगे लॉकडाउन के नियम अगर तूरते हैं और करोना का पैर हमारे इलागे में पढ़ता है तो सारी अनुमती तुरंत वापिस ले ली जाएगी और इसलिए न खुद कोई लापरवाही करनी है और नहीं किसी और को लापरवाही करने देना है मेरे देश्वासियों कल इस बारे में सरकार की तरफ से एक विस्तुरूत गाइडलाइन जारी की जाएगी साथ्यों बीस अप्रिल से चीनित खेत्रों में इस सिमीद छूट का प्रावधान हमारे गरीब भाई बहनों की आजिविका को धान में रखते हुए किया गया है जो रोज कमाते हैं रोज की कमाई से अपनी जरूरते पूरी करते हैं वही मेरा एक ब्रहत परिवार है मेरी सर्वोच्च प्राफिकताओं में एक इनके जीवन में आई मुश्किल को कम करना है प्रदान मंत्री गरीब पल्यान योजना के माध्यम से सरकार ने उनकी मदद करने का हर संभव प्रयास किया है अम नई गैडलाइन्स बनाते समय भी उनके हितों का पूरा ध्यान रखा गया है इस समय रभी फसल की कटाई का काम भी जारी है केंद्र सरकार और राज सरकारे मिलकर प्रयास कर रही हैं कि किसानों को कम से कम दिक्कत हो कि साथियों कि देश में कि दवा से लेकर के राशन तक कि परियाप्त भंडार है कि सप्लाइचेन की बाधाएं लगातार दूर की जा रही है कि हेल्थ इंफ्रस्टेक्टर के मोर्चे पर भी हम तेजी से आगे बढ़ रहे हैं जहां कि सिर्फ एक लेब थी वही अब कि 220 से जादा लेब टेस्टिंग का काम कर रही है कि बिश्क्व का अनुभव यह कहता है कि कोरोना के दस हजार मरीज होने पर पंद्रा सो सोला सो बेट्स की जरुवत होती है भारत में आज हम एक लाग से अधिक बेट्स की ववस्ता कर चुके हैं इतना ही नहीं छेसो से भी अधिक ऐसे अस्पताल है जो सिर्फ कोवीड के इलाज के लिए काम कर रहे हैं इन सुविधाओं को और तेजी से बढ़ाया जा रहा है साथियों आज भारत के पास भले सिमित संसादन हो लेकिन मेरा भारत के युवा वैज्यानिकों से विशेश आगर है कि विश्व कल्याण के लिए मानव कल्याण के लिए मेरे नवजवान साथियों आप आगे आएं कोरोना की वैक्सिन बनाने का मेरे देश के नवजवान मेरे देश के वैज्यानिक बेड़ा उठाएं साथियों हम धैर्ये बना कर रखेंगे नियमों का पालन करेंगे तो कोरोना जैसी महामारी को भी परास्त करके ही रहेंगे इसी विश्वास के साथ मेरी बात समाप्त करने से पहले मैं आपका साथ बांग रहा हूं साथ बातों में आपका साथ पहली बात अपने घर के बुजुर्गों का विशेश ध्यान रखें विशेश कर ऐसे व्यक्ति जीने पूरानी बिमारी हो उनकी हमें एक्स्ट्रा केर करनी हैं उन्हें कोरणा से बहुत बचा कर रखना है दूसरी बात लॉकडाउन और सोशल डिस्टंसिंग की लक्ष्मन रेखा का पूरी तरह पालन करें घर में बने फेस कवर या मास्क का और वह भी घर में बने हुए उनका अनिवार्य रुप से उप्योग करें तीसरी बात अपनी इम्मिनिटी बनाने के लिए आयुष मंत्राले द्वारा जो निर्देश दिये गए हैं उसका घरम पालन करें गर्म पानी हैं काड़ा है इनका निरंतर सेवन करें चौथी बात कोरोना संक्रमन का फैलाव रोकने में मदद करने के लिए आरग्य सेतू मोबाइल एप जरूर डाउनलोड करें दूसरों को भी इस एप को डाउनलोड करने के लिए प्रेरित करें पांचवी बात जितना हो सके उतने गरीब परिवार की देखरे करें उनके भोजन की आवशकता पूरी करें चठी बात आप अपने व्यवसाय अपने उद्योग में अपने साथ काम करें लोगों के प्रति संबेदना रखें किसी को नोकरी से न निकालें सात्वी बात देश के कोरोना युद्धाओं हमारे डॉक्टर नर्सिस सभाई कर्मी पुलीस कर्मी ऐसे सभी लोगों का हम सम्मान करें आदर पुर्वक उनका गवरव करें साथ्यों इन साथ बातों में आपका साथ यह सब्तपदी विजय प्राप्त करने का मार्ग है विजय होने का हमारे लिए निश्ठा पुर्वक करने वाला यह काम है पूरी निश्ठा के साथ तीन मई तक लॉकडाउन के नियमों का पालन करें जहां है बहां रहे सुरक्षित रहें वयम राष्ट्रे जागरयाम हम सभी राष्ट्र को जीवनत और जागरुत बनाए रखेंगे इसी कामना के साथ मैं अपनी बात समाप्त करता हूं आपको आपके परिवार को उत्तम स्वास की मंगल कामनाय करता हूं बहुत बहुत धन्यवाद झाल